नमस्कार दोस्तों, मैं यशपाल आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yashpal A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो जो होने वाला है वो अंग्रेजी पढ़ने के लिए होने वाला है। देखिए आज मैंने तीन नियम लिए हैं, वन टू थ्री, तीन रूल लिए हैं, ठीक है। इसमें मैं आपको समझाने वाला हूँ इंग्लिश कैसे पढ़ते हैं और जो उसका उच्चारण सही क्या होता है, ठीक है। तो पहला रूल हम लेंगे, अंत में ई हो तो, अंत में ई हो तो तब उसका उच्चारण जो शब्द होते हैं उनका कैसे करना है। देखिएगा आपको क्या ध्यान देना है, देखो एक दो तीन, यानी तीसरा अक्षर जो है ना वो वैसी की वैसी आवाज़ देगा। ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। देखो इसको क्या पढ़ेंगे हम, राइज। देखो अब यहाँ से देखिए वन टू थ्री, यानी थर्ड नंबर पे आपको जो लेटर दिख रहा है ना वो उसकी वैसी की वैसी आवाज़ होगी। यहाँ पर आपको ओ दिखाई दे रहा है तो इसकी आवाज़ होगी ओ, बोट। देखो यहाँ पर आपको ए दिखाई दे रहा है, इसकी आवाज़ क्या होगी, ए। इसे आप टैपे नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना, आप इसे बोटे पढ़ेंगे, इसे रिसे नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसे क्या पढ़ेंगे हम, टेप। तो ए की आवाज़ यहाँ पर क्या है, ए। देखो दूसरा शब्द मैंने लिया है वन टू थ्री, तीन नंबर पे देखो आप इसे, तो यह है लेन। तो ऐसे मैं आपको बहुत सारे उदाहरण दे सकता हूँ। देखिए जैसे कि के I T E, तो अब इसको क्या पढ़ेंगे, देखो वन टू थ्री, तीन नंबर पे आए है तो क्या पढ़ेंगे इसे हम, काइट, ठीक है। वन टू थ्री ओ है तीन नंबर पर, तो ओ को हम ओ ही आवाज़ देंगे, ठीक है। तो क्या होगा ये कोड, सी ओ डी ई, क्या होगा ये कोड। देखो एन आई एन ई, इसे नेने नहीं पढ़ेंगे, इसे क्या पढ़ेंगे हम, नाइन। वन टू थ्री आए है, आय को आय बोल दो, ऐसे ना से एन, तो ये नाइन हो गया, ठीक है, नाइन। फिर है वेक, वेके नहीं, इसे क्या पढ़ेंगे, वेक। इसे रोज़ पढ़ेंगे, ठीक है, आर ओ एस ई, क्या पढ़ेंगे इसे हम, रोज़। यानी तीन, वन टू थ्री, तीन नंबर पे क्या है, ओ है, रोज़। वन टू थ्री, तीन नंबर पे आई है तो इसे आई को आई पढ़ेंगे, यानी एल से ला, लाइफ। अंग्रेजी के आपको छोटे बड़े याद होना चाहिए, जो हिंदी में छोटा बड़ा होते हैं वो अंग्रेजी में आपको याद होना चाहिए, तो ये बहुत आसान हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला रूल, अगला रूल है अंत में आई की जगह वाई का यूज। देखिएगा देखो कैसे कि मान लो आप इसे क्या पढ़ेंगे, बॉडी, क्या पढ़ेंगे, बॉडी। यानी जैसे कि अगर आप बॉडी को अगर हम पढ़े या सुने तो देखिए इस तरीके से बॉडी, बॉडी आ रहा है, आ रहा है बॉडी, लेकिन हम इस आई का यूज ना करके हम किसको कर रहे हैं, वाई का यूज कर रहे हैं, ठीक है। और इस पर एक बात और भी ध्यान देना है कि अंत में अगर वाई होता है ना तो क्या करता है वो आई का उच्चारण का काम करता है, तो आपको ये तरीके से आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो ऐसे शब्द हैं स्टोरी, तो ये बॉडी है, स्टोरी, देखो स्टोरी, इस वाई से हमें किसकी आवाज़ मिल रही है बताओ? आई की आवाज़ इससे हमें प्राप्त हो रही है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है रॉकी। रॉकी, तो रॉकी कुछ इस तरीके से भी, अब देखिए ये भी रॉकी हो रहा है, लेकिन ये रॉन्ग है, ठीक है। तो सही रॉकी अपने है R O C K Y, R O C K Y, ये अपना सही रॉकी है, ठीक है। अब इसको मैं लिख देता हूँ आपको समझने के लिए, रॉ और की, रॉकी। इसके बाद है हैप्पी, लेकिन happy H A double P I भी हैप्पी हो सकता है, लेकिन वो ठीक नहीं है, इसलिए H A double P Y ही हैप्पी होता है। ये अपना second rule. Sorry, sorry, party, party. और भी बहुत सारे शब्द होते हैं इसी कैटेगरी के, जैसे कि D I R T Y, dirty. तो इस तरीके से बहुत सारे शब्द होते हैं। ओके, तीसरा शब्द देख लेते हैं, तीसरा नियम। तीसरा नियम है क्यू के साथ यू की जोड़ी। देखो क्यू होता है जहाँ पर उसके साथ हमेशा यू आता है, ये जोड़ी रहती ही है गारंटेड, ठीक है। जैसे कि अब हम पढ़ते हैं, देखो Q U double E N क्या होता है? क्यून। और एक बात और है कि क्यू को क्यू ही बोला जाता है अगर वो फर्स्ट टाइम आता है तो। क्यू की आवाज़ क्या निकलती है? क्यू। तो ये क्या होगा? क्वीन, क्वीन होगा ये, ठीक है। और नेक्स्ट है क्वेश्चन, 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 ये है क्यू यू ई और यू ई, क्या है ये? Q. Quarrel, Q U A double R E L, क्या है? क्वेरल, यानी क्यू के साथ यू की जोड़ी रहती है, quarrel. Quite, Q U I T E, Q के साथ यू की जोड़ी, quite. Q U A R T E R, क्या है? क्वार्टर, क्वार्टर। इस तरीके से बहुत सारे शब्द आते हैं। Q U I T, quit. और भी बहुत सारे शब्द आते हैं क्यू के साथ क्यू के। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।